दिल्ली के बीजेपी विधायकों ने एक चिट्ठी देश के राष्ट्रपति को लिखी, जिसमें अरविंद केजरीवाल सरकार को बर्खास्त करने की मांग की गई थी। उस चिट्ठी को राष्ट्रपति ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को आगे बढ़ा दिया है। इसके क्या कुछ राजनीतिक मायने हैं? हमारे साथ दिल्ली के विपक्ष के नेता Vijender Gupta जी हैं। विजेंद्र जी, जो आपने 30 अगस्त को चिट्ठी लिखी थी, उसमें क्या मांग की गई थी और अब राष्ट्रपति ने उस पर क्या कुछ संज्ञान लिया है?
30 अगस्त को राष्ट्रपति महोदय से, महामहिम राष्ट्रपति जी से हम मिले थे। भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायक मेरे साथ थे और हमने राष्ट्रपति जी को दिल्ली के हालात के बारे में पूरा ब्यौरा दिया, एक मेमोरेंडम सौंपा और हमने कहा कि दिल्ली में गवर्नेंस पैरालिसिस है, पूरा क्योस है, अराजकता है और महोदय को हमने बताया कि थोड़ी सी बारिश में दिल्ली की क्या हालत हुई कि लोग डूब के मर रहे हैं, सड़कें टूटी पड़ी हैं, पानी, गंदा पानी आ रहा है, झुग्गियों में, झुग्गी में रहने वालों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है। दिल्ली का हेल्थ मॉडल पूरी तरह फ्लॉप है, भ्रष्टाचार का अड्डा बन गया है, जल बोर्ड भ्रष्टाचार की का अड्डा है। कुल मिला के पूरी अराजकता का माहौल है और इस समय मुख्यमंत्री जेल में है और जेल से कोई सरकार नहीं चल रही है, कोई कैबिनेट की मीटिंग नहीं हो रही है। पाँच महीने से दिल्ली की असेंबली का सेशन तक नहीं हुआ है।
तो एक हफ्ते के भीतर यानी 6 सितंबर को राष्ट्रपति महोदय आपको जवाब भी देती हैं, उसमें बताती हैं कि इसे गृह मंत्रालय को भेजा गया है। अब इसका क्या मतलब निकाला जाए?
इसमें बहुत साफ है कि हमने पाँच मुद्दे उठाए हैं। दूसरा मुद्दा उठाया कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन का, और जिसमें सप्रेशन ऑफ सीएजी रिपोर्ट्स है। पिछले कई साल से, लगभग सात साल से सीएजी की रिपोर्ट सदन के पटल पर नहीं रखी जा रही है, उसको सरकार छुपा रही है। और ये संवैधानिक संकट है कि सीएजी की रिपोर्ट सदन के पटल पर ना आना और उसको सरकार को, सरकार दबा ले। इसी तरह से जो six Delhi finance commission constitute होना था और जिसको एक अप्रैल 2021 से इंप्लीमेंट हो जाना चाहिए था और जिसका जो पीरियड है वो पाँच साल का होता है, यानी एक अप्रैल 2021 से और 31 मार्च 2026 तक उसकी कंप्लायंस होती है। और ये दिल्ली की नगर निगमों को वित्तीय रूप से सुदृढ़ करने की एक प्रक्रिया है। आप देख रहे हैं दिल्ली की नगर निगम की क्या बुरी हालत है, लेकिन दिल्ली की सरकार ने जानबूझकर छठे दिल्ली वित्त आयोग का गठन ही नहीं किया।
लेकिन एक बात होती है ना कि आपने तमाम शिकायतें तो की हैं, उसके बाद जब राष्ट्रपति महोदया ने इसको आगे बढ़ाया है तो आप किस तरीके से इसे आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहे हैं? जो आपकी शिकायत पर कार्रवाई होगी, क्या इसमें आगे स्टेप्स होने वाले हैं?
देखिए, पहले तो जो हमारा मेमोरेंडम है, हमारी शिकायत है, उस, उसकी गंभीरता साफ रूप से दिखाई देती है कि राष्ट्रपति जी ने, महामहिम राष्ट्रपति जी ने उसका कॉग्निजेंस लिया है और उसके बाद हमारे उठाए हुए मुद्दों को, हमारे कंप्लेंट को, हमारे मेमोरेंडम को गृह सचिव के पास भेजा है।
तो गृह सचिव जो हैं वो निश्चित रूप से हम इस बात को लेकर के आश्वस्त हैं कि वो इस पर जरूर कार्रवाई करेंगे। इस पर सरकार से सवाल जवाब हो सकते हैं और सरकार कटघरे में है। सरकार चूंकि दोषी है, सरकार दिल्ली की जनता की भावनाओं से खिलवाड़ कर रही है। दिल्ली में प्रशासन नाम, प्रशासन का अर्थ है एक भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचारी शासन, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचारियों का एक जमावड़ा, ये साफ रूप से दिखाई दे रहा है और एक इनकॉम्पिटेंसी साफ रूप से दिखाई दे रही है। और इसके साथ साथ ये भी साफ रूप से दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर गवर्नेंस का पैरालिसिस है। तो ये सारे कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन है, क्राइसिस, कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हुआ है यहाँ। तो ये सारी बातें हमें लगता है कि इस पर विस्तार से आ, सरकार को जवाब देना होगा। और हमने मांग की है कि राष्ट्रपति शासन तुरंत लागू किया जाए, क्योंकि जब पाँच महीने तक असेंबली ही नहीं बैठेगी, पाँच महीने से कैबिनेट ही नहीं होगी, पाँच महीने से दिल्ली के अंदर कोई काम ही नहीं हो रहा है और उसके में हो रहा है तो सिर्फ भ्रष्टाचार हो रहा है, तो हमारी मांग जो है वो हम उस पर पूरी तरह से दोहराते हैं उसको।
लेकिन चार पाँच महीने तो चुनाव के लिए भी बचे हैं, तो क्या ऐसे समय में राष्ट्रपति शासन की मांग, क्या आपको लगता है कि, कि इससे चुनाव की प्रक्रिया भी आगे बढ़ सकती है? जैसे महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव होने हैं तो दिल्ली में भी साथ में चुनाव हो सकता है।
देखिए, मैं इतना कहूँगा कि चूंकि अब दिल्ली में जब सरकार ही नहीं है और सरकार के नाम पर सिर्फ एक, एक, एक प्रकार की पैरालिसिस है और पूरा तरह से एक दिल्ली के दो करोड़ लोग अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, तो ऐसे में अगर जब सरकार है ही नहीं एक प्रकार से और सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है, उसमें बैठे हुए लोग और रोज नए मामले सामने आ रहे हैं, तो ऐसी सरकार को तो तुरंत भंग करना चाहिए
और चुनाव भी होनी चाहिए।
चुनाव तो निश्चित रूप से होने चाहिए। चुनाव तो सरकार एक ता, जब तालाब का पानी गंदा हो जाए तो उसको बदल देना चाहिए। तो चुनाव बिल्कुल, चुनाव के हम जाएंगे चुनाव में, लोगों को ये सारी बातें बताएंगे किस तरह से इन्होंने एजुकेशन मॉडल के नाम पे भ्रष्टाचार किया है, किस तरह अस्पतालों के बनाने के नाम पर भ्रष्टाचार किया, किस तरह से लीकर स्कैम किया है, किस तरह से हर जगह ये लोगों को ठगने का। बारह कॉलेजेस दिल्ली के आप देखिए, उनको आज ये बंद होने के कगार पर आ गए हैं। जिस तरह से बारह दिल्ली सरकार के कॉलेजेस की हालत है, सरकार जवाब दे और उसके लिए दोषी और जिम्मेदार सीधे तौर पर ये सरकार है।
तो कई सारे मुद्दे हैं। बीजेपी का कहना है, नेता विपक्ष का कहना है कि भ्रष्टाचार के मुद्दे पर सरकार घिरी हुई है और सही कदम यही होगा कि सरकार को बर्खास्त कर दिया जाए, क्योंकि कई सारे महीनों से दिल्ली का पूरा प्रशासन ठप पड़ा हुआ है। राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए और तुरंत चुनाव करवाया जाए। कैमरामैन अजय ठाकुर के साथ कुमार कुणाल, दिल्ली।